दोस्तों आज मैं आपको हारपी इगल पंची के बारे में कुछ रोचक बाते बताऊँगा तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों हार्पी इगल एक प्रकार का इगल है हार्पी इगल को सबसे अच्छे नामों वाले पंचियों की सूची में रखा गया है हार्पी इगल पंची अमेरिका में पाय जाते हैं हार्पी इगल एक बड़ा रैप्टर होता है दोस्तों क्या आप जानते हैं हार्पी इगल अमेरिका में सबसे बड़ा इगल माना जाता है जिसका पंक साड़े छे फीट चौड़ा हो सकता है और इसे अमेजन के जंगलों में सबसे शक्तिशाली रैप्टर माना जाता है दोस्तों इसका नाम हार्पियों की प्राचिन यूनानी कथा से आया था ये पंची पूरे मध्ध अमेरिका और दक्षिड अमेरिका में फैले हुए है खासतोर पर उशड कटी बंधिये वर्षा वनों में पाये जाते हैं हारपी इगल दुनिया के कुछ सबसे बड़े रैप्टर में गिने जाते हैं जिन में मादा की लंबाई 2 फीट से 3 फीट तक लंबी हो सकती है दिखने में इनका ऊपरी भाग स्लेट काले रंग का होता है जबकि इनके नीचे का भाग सफेद और इनके सिर का रंग हलके भुरे रंग का होता है अगर इसके आहार के बारे मात करें तो इनके आहार में छोटे संधारी जैसे बंदर और उसके साथ ही साथ घरेलू पशुधन और छोटे पंची शामिल होते हैं दोस्तों इनके निवासस्थान के नुकसान के कारड हार्पी इगल को एक निकट संकट ग्रस प्रजात की रूप में सूची बद्द किया गया है इसका शिकार करना गैर कानूनी माना जाता है अगर इस पंची के वजन के बारे में बात करें तो इस पंची का वजन करीब 10 से 15 किलोगराम के बीच हो सकता है अगर इस पंची के जीवनकाल के बारे में बात करें तो ये पंची करीब 10 से 20 साल के बीच जीवित रहते हैं तो दोस्तों ऐसी जानकारी के लिए वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद